समय हर कोई चाहता है कि अच्छा होना चाहिए। समय कैसे अच्छा होता है? सबसे पहले तो समय का अच्छा होना हमारे अपने हाथों में है। हम अकॉर्डिंगली अपने यहाँ की एनर्जीज वैसे बनाते हैं। मन उदास कर देते हैं तो कहते हैं कि समय अच्छा नहीं चल रहा, और मन आपका खुश होता है तो कहते हैं तो समय बहुत अच्छा चल रहा है। इनकम आने लगती है तो समय बहुत अच्छा चल रहा है। लेकिन क्या फिजिकल क्लॉक जो आपकी दीवारों पर है उसके बारे में आपने कभी सोचा कि वह भी आपको पर्सनैलिटी दे सकती है, वह भी अच्छा टाइम आपको दे सकती है। अच्छा टाइम यानी कि जो एक फील गुड फैक्टर होता है वह दे सकती है। तो मैं आपको wall clock से रिलेटेड कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो कि मैंने अपने पहले के wall clock के वीडियोस में भी नहीं बताई हैं। आपने देखा होगा कि आपकी जो wall clock है वो कभी-कभी आप ऐसी जगह लगाते हैं कि ठीक आंखों के आगे होती है। आप बैठे हैं, आपका ऑफिस का टेबल है तो ठीक सामने घड़ी लगा दी, आपके बेड के ठीक सामने घड़ी लग जाती है। ऐसा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। क्यों आप प्रेशर अपने ऊपर रखते हैं? आज वैसे ही आपके घर का प्रेशर बहुत है क्योंकि आपके रिलेटिव्स आपके अपने बहुत डिमांडिंग होते हैं, उनका प्रेशर, आपके बॉस उनका प्रेशर, आपके क्लाइंट्स उनका प्रेशर। तो समय का प्रेशर आपकी एफिशिएंसी को ख़राब कर रहा है। यह लाइव Vastu है और आजमाई हुई बातें हैं ये, इनको ज़रूर मानिए आप और करके देखिए, उसके बाद मुझे आप बता भी सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। तो आपके ठीक सामने घड़ी नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं कि घड़ी जो है वो कैसी होनी चाहिए। राउंड होनी चाहिए, स्क्वायर होनी चाहिए, ओवल होनी चाहिए। राउंड घड़ी सबसे बेस्ट मानी गई है क्योंकि समय तो क्लॉकवाइज चलता है। तो क्लॉकवाइज एक यूं आपके हाथ से फिगर बनता है तो ये राउंड ही बनता है। मार्केट में ओवल घड़ियाँ, स्क्वायर घड़ियाँ और बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट शेप की क्लॉक्स आपको मिलेंगी। ऐसी क्लॉक नहीं लगानी, simple is the best. Strong होना चाहिए। आप अपने लिए कुछ भी खरीदने जाते हैं तो कहते हैं ना कि स्ट्रॉन्ग एंड सिंपल चाहिए, तो ये भी स्ट्रॉन्ग और सिंपल होना चाहिए। तो घड़ी गोलाकार होनी चाहिए, ये दूसरा पॉइंट भी मैंने आपको बता दिया। अब आप देखते हैं कि घड़ी पुराने एंटीक ज़मानों की भी होती है, बहुत सुंदर सुंदर घड़ियाँ होती हैं जिनमें एक पेंडुलम लगा होता है।
हर घंटे वह बजता है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उसके अंदर एक मूवमेंट होता है। This is very important. यह आपके जीवन में तरक्की लेकर के आता है, मोमेंटम लेकर के आता है, ग्रोथ लेकर के आता है, स्टेगनेशन को दूर करता है। 80 टू 90 परसेंट जगह पे मेरी विजिट्स के दौरान, मैं बहुत विजिट्स करता हूँ और विजिट में बिलीव करता हूँ कि जाने से, हम जगह देखने से उस जगह को पहचानते हैं, एनर्जी को फील कर सकते हैं। तो आपके यहाँ की जो एनर्जी है, जो घड़ी की एनर्जी है, आपका जो पेंडुलम है उसके रुके होने से स्टेगनेंट हो जाएगी। आप कहेंगे क्या काम करना है, बहुत कर लिया, मन नहीं कर रहा, उठने का मन नहीं करना, आप एक एंजॉयमेंट लाइफ में लेकर के नहीं आना चाहते हैं। तो क्यों नहीं लेकर के आना चाहते एंजॉयमेंट? आपके बच्चे, आपके परिवार वाले एंजॉयमेंट करना चाहते हैं, तो आपकी घड़ी इसकी ज़िम्मेवार हो सकती है। आप बहुत ज़्यादा कमाना नहीं चाहते हैं, आपकी घड़ी इसकी ज़िम्मेवार हो सकती है। तो जो पेंडुलम है उसका मूवमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर बैटरी ख़त्म हो जाती है and you don't change it frequently, घड़ी तो चलती रहती है, पेंडुलम बंद हो जाता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है। फिर इसके बाद आप देखेंगे कि कोई भी घड़ी आप उठाइए, घड़ी के पीछे स्पाइडर वेब ज़रूर मिलेंगे आपको। उसकी बैक है, समय की बैक तो स्ट्रांग होनी चाहिए। अगर स्पाइडर नेट्स आते हैं, जाले आते हैं, तो राहु आप पर अफेक्टेड हो जाता है। तो क्यों राहु ग्रह को आपके ऊपर इफेक्टेड करना चाहते हैं? तो घड़ी के पीछे जाले बिल्कुल भी नहीं। बहुत सारी जगह पर मैंने हल्का सा क्रैक क्लॉक्स के अंदर देखा है, जो ग्लास होता है उसमें क्रैक हो जाता है, कहीं ना कहीं क्लॉक कभी-कभी गिर जाती है तो आप कहते हैं घड़ी अच्छी है लेकिन इसका शीशा चेंज क्या करवाना है, जरा सा ही तो क्रैक है। यह क्रैक आपके समय में बज कर रहा है, आपको प्रॉब्लम दे रहा है, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। आप आज ही अभी इन घड़ियों को रिपेयर कराइए, बिल्कुल भी इसमें ढील नहीं बरतिए। घड़ी का रंग कैसा होना चाहिए? घड़ी का रंग आपकी दिशा के अनुसार होना चाहिए। नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट, ईस्ट में अगर घड़ी लगी हुई है तो yellow colour, off white colour, brown colour, ये शेड्स होने चाहिए। और मेरा तो कहना है कि अगर आप नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट, ईस्ट में घड़ी नहीं लगाते हैं तो आप दूसरी दिशा में घड़ी लगाएं ही नहीं, क्योंकि साउथ, साउथ वेस्ट और वेस्ट में घड़ी शुभ मानी ही नहीं जाती। तो मेरे ये उपाय आप ज़रूर लेकर के आइए अपनी लाइफ में। लाइव Vastu जो कि कॉन्टिन्यूअसली चलती रहती है, मेरा कंसर्न ये है कि live vastu goes wherever you go. कहीं पर भी जाते हैं आप अपनी Vastu को कैरी करके लेकर के जाएं और अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। ओम नमः शिवाय।
Subscribe now for interesting and knowledgeable videos by Dr. Puneet Chawla.